हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का वीडियो है N P N transistor का कार्यविधि, उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधि पे इसका हम जो प्रयोग कर रहे हैं, जैसे उभयनिष्ठ उत्सर्जक परिपथ में N P N transistor किस प्रकार से कार्य करता है उसको अपन देखेंगे। छोटा सा वीडियो है, वीडियो को अंत तक देखना। इसके पहले मैंने जो पी एन पी ट्रांजिस्टर का कार्यविधि समझाया था उसे भी आप लोग अच्छे से तैयार कर लेना। तो चलिए देखते हैं और शुरू करते हैं आज का वीडियो। ठीक है, सबसे पहले स्टूडेंट आपको समझना है कि ये कौन सा ट्रांजिस्टर है, N P N transistor है। कौन सा? N P N transistor. अच्छा, N P N transistor में क्या होता है, एन प्रकार के और पी, पी प्रकार के अर्धचालक से मिलकर बनाया जाता है। तो इसमें स्टूडेंट एन का दो भाग लेते हैं और मध्य भाग में पी भाग, पी प्रकार का जो अर्धचालक है मिलाते हैं, तो बनता क्या है, N P N transistor. तो पी प्रकार के अर्धचालक की जो आपकी पतली परत है वो एन प्रकार के अर्धचालक के क्रिस्टलों के बीच दबाकर बनाया जाता है। इसमें तीन इलेक्ट्रोड की भांति लगे होते हैं, इसलिए ट्रायोड बल्ब की भांति काम करता है। तो N P N transistor में एन क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन होता है स्टूडेंट, और पी क्षेत्र में होल होता है, और एन क्षेत्र में यहाँ भी इलेक्ट्रॉन होंगे। तो यहाँ पर पी में होल है जो आधार होता है, ई क्या है आपका इमिशन है जो कि एन होता है, इसमें इलेक्ट्रॉन होता है, और कलेक्टर सी जो होता है संग्राहक होता है, इस पर भी इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ट्रांजिस्टर है वो N P N transistor है। यहाँ पे एन है, फिर यहाँ पे पी है और यहाँ पे एन है, मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, यानी उत्सर्जक और संग्राहक दोनों में स्टूडेंट इलेक्ट्रॉन है। और होल में क्या है, यहाँ पे आधार में क्या है, होल है। ई मतलब इमिशन, इमिशन एन का बना हुआ है मतलब इलेक्ट्रॉन है इस पे। पी मतलब बेस, बेस मतलब आधार, यहाँ पर जो आधार है वो पी का बना हुआ है मतलब होल है यहाँ पे। और कलेक्टर यानी संग्राहक यहाँ पर स्टूडेंट ये एन से बना हुआ है मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, इसलिए N P N transistor हो गया। आपको लिखना क्या है स्टूडेंट, N P N transistor के उभयनिष्ठ उत्सर्जक परिपथ में प्रदर्शित है ना आ, किया गया है, जिसमें कि उत्सर्जक ई को, यहाँ पे उत्सर्जक है, ये उत्सर्जक ई को आधार और संग्राहक के सापेक्ष ये ऋण दिख रहा होगा आपको, ऋणात्मक विभव पर रखा जाता है। कहाँ रखा जाता है ये ऋण के कारण, ये कौन सा विभव पर है, ऋणात्मक विभव पर है। ध्यान दीजिएगा प्यारे भाइयों, इतना थोड़ा सा आपको समझना है, ठीक है, ध्यान दीजिए, फिर से समझिएगा। पी N P N transistor में जो आपका उत्सर्जक है इसको आधार और संग्राहक के सापेक्ष ऋणात्मक विभव पर रखा जाता है, इस पर ऋणात्मक विभव पर रखा जाता है। इस कारण से उत्सर्जक, यहाँ पे उत्सर्जक है, उत्सर्जक क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन जो है ये VBE से प्रतिकर्षित होकर, कहाँ से? VBE से प्रतिकर्षित होकर कहाँ जाएंगे स्टूडेंट? तो इलेक्ट्रॉन जो है आधार की ओर चलेंगे। कहाँ चलेंगे? आधार क्षेत्र की ओर चलेंगे। आधार क्षेत्र चूंकि अत्यंत यहाँ से प्रतिकर्षित होता है, ऋण से इलेक्ट्रॉन है तो ऋण से प्रतिकर्षित होता है, आधार की ओर चलने लगते हैं। चूंकि आधार अत्यंत पतला होता है इसलिए इसके जो इलेक्ट्रॉन है आधार से केवल दो से पाँच परसेंट ही संयोग कर पाते हैं और अल्प धारा आईबी के रूप में हमें निवेशी धारा प्राप्त होता है। अब धारा की दिशा इधर क्यों होती है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा। होल स्टूडेंट यहाँ पे होल है तो होल इधर आता जाएगा और इलेक्ट्रॉन इधर जाता जाएगा। ये भी मैं आपको समझाऊंगा कैसे, थोड़ा समझने की बात है स्टूडेंट। जैसे मान लीजिए यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, ये जब खाली इधर हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए ना, सॉरी, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन भरा हुआ है, इसको खाली चाहिए, यहाँ पे भी भरा हुआ है, यहाँ पे भी भरा हुआ है, तो जब ये इलेक्ट्रॉन इधर कूदेगा तभी तो खाली होगा, फिर ये इधर कूदेगा तो खाली, इधर कूदेगा तो खाली, मतलब इलेक्ट्रॉन इधर भाग रहा है, इलेक्ट्रॉन इधर भाग रहा है, इससे धारा की दिशा इधर हो रही है। यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जा रहा है, इसलिए धारा की दिशा इधर हो रही है। धारा की दिशा इलेक्ट्रॉन की दिशा के विपरीत होता है, ये सबको पता है, अच्छे से सबको पता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्यारे भाइयों जो इलेक्ट्रॉन की दिशा इधर है, क्योंकि होल आएगा तो इलेक्ट्रॉन इधर भागेगा, इलेक्ट्रॉन इधर भागेगा, धन सिरे पर जाकर समाप्त होगा, तो इलेक्ट्रॉन इधर भागता है, इसलिए धारा की दिशा इधर है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आधार की ओर चलता है, इसलिए धारा की दिशा अपोजिट है। जो बचा हुआ इलेक्ट्रॉन होता है वो संग्राहक द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है और जैसे यहाँ पे पहुंचता है, संग्राहक के अंत सिरे पर पहुंचता है, तो यहाँ से होल उत्पन्न होता है, बैटरी भी सी से होल। अब होल कैसे उत्पन्न होता है? यहाँ से इलेक्ट्रॉन आ रहा है, तो इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा। जैसे इलेक्ट्रॉन चीज़ें समझने की कोशिश करें, यहाँ पे होल कैसे इलेक्ट्रॉन, जब इलेक्ट्रॉन इधर धक्का मारेगा तो होल उत्पन्न होगा। होल का मतलब ये कि इलेक्ट्रॉन कहाँ भागेगा, इधर, तो होल ऑलरेडी जैसे यहाँ पर मान लीजिए भरा हुआ है ऐसे, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन है स्टूडेंट यहाँ पे। अब यदि ये इधर जाने की कोशिश करेगा तो मान लीजिए होल है, या कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, इस इलेक्ट्रॉन को हम आगे बढ़ाएं तो होल उत्पन्न होगा और होल इधर चलेगा, इधर चलेगा और यहाँ पे होल चले, होल जाकर के यहाँ पे संयुक्त होगा और इस इलेक्ट्रॉन को नष्ट कर देगा। और जैसे ये क्रम होता है तो यहाँ पर जो आपका उत्सर्जन है, यहाँ पे सहसंयोजी बंध टूट जाता है, यहाँ पर सहसंयोजी बंध टूट जाता है और स्टूडेंट जो भी यहाँ पे आपका क्या है इलेक्ट्रॉन उत्पन्न हो रहा है, वो इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन तो इधर जाएगा तो होल उत्पन्न होगा। यहाँ पे होल कैसे उत्पन्न होगा, इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा तो खाली बचेगा, तो होल आकर के ऋण सिरे पर समाप्त हो जाता है। यहाँ पर सबसे बड़ा कंफ्यूजन बच्चों को यही है, कहाँ पे कैसे होल उत्पन्न हो गया, कहाँ पे कैसे हो गया, ये चीज़ें पहले एक बार समझे, फिर लास्ट में फिर से समझाने की कोशिश करूंगा।
ठीक है, N P N transistor में यहाँ पे जो उत्सर्जक है इसको आधार और संग्राहक के सापेक्ष ऋणात्मक विभव पर रखा जाता है। ठीक है, ऋणात्मक विभव के कारण यहाँ के इलेक्ट्रॉन है प्रतिकर्षित होकर आधार की ओर चलते हैं और अल्पधारा, क्योंकि दो से पाँच परसेंट ही इलेक्ट्रॉन जो है होल से संयोग करते हैं, अल्पधारा आईबी के रूप में प्राप्त होता है। बचा हुआ इलेक्ट्रॉन है संग्राहक में प्रवेश करता है। जैसे ही संग्राहक के अंत सिरे पर पहुंचता है तो यहाँ से स्टूडेंट होल उत्पन्न होता है, बैटरी VCE के धन सिरे से होल उत्पन्न होता है जो कि इलेक्ट्रॉन को समाप्त कर देता है। और जैसे ये क्रम होता है तो ई क्षेत्र से यानी उत्सर्जक, उत्सर्जक के दाईं ओर से, यहाँ पे बाईं ओर का सहसंयोजी बंध टूट जाता है और यहाँ से होल जो उत्पन्न होता है वो VBE के ऋण सिरे पर जाकर समाप्त हो जाता है। और यही प्रक्रम लगातार चलता रहता है। इस प्रकार से परिणामी धारा जो IE प्राप्त होता है वो IB और IC के बराबर होता है। किसके किसके? IB और IC के बराबर होता है। अब मैं यहाँ पे बात करूँ, जैसे इधर होल चलता है तो इलेक्ट्रॉन चलेगा इधर, सिंपल है। होल भाई इधर देखो ना, होल यहाँ पे है तो होल होगा तभी तो संयुक्त होगा। तो जब होल होगा तो यहाँ के इलेक्ट्रॉन इधर कूदेंगे तभी तो होल उत्पन्न होगा। इसी प्रकार यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन जा रहा है, इलेक्ट्रॉन जा रहा है, क्या जा रहा है? इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, तो अब यहाँ इधर से क्या आना चाहिए? होल आना चाहिए। होल कब बनेगा? होल कब बनेगा? जब इलेक्ट्रॉन विस्थापित होंगे। तो यहाँ से होल आ रहा है और होल आने से स्टूडेंट इलेक्ट्रॉन विस्थापित होते हैं और इलेक्ट्रॉन की दिशा इधर भाग, इलेक्ट्रॉन जैसे यहाँ पे है तो इधर जाएगा तभी तो होल उत्पन्न होगा। ऑलरेडी एक यहाँ से इलेक्ट्रॉन आ रहा है तो इसको क्या चाहिए? होल चाहिए। तो यहाँ से होल उत्पन्न होता है तो इलेक्ट्रॉन इधर भागता है, जब इलेक्ट्रॉन इधर भागा तो धारा की दिशा ये हो गई। इसी प्रकार यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जब इधर जाएगा तो होल उत्पन्न होगा, इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है तो धारा की दिशा इधर हो रही। इस प्रकार से इस पे कार्यक्रम होता है। ठीक है, एक बार लास्ट बार समझता हूँ फिर से क्या होता है स्टूडेंट। ये है आपका पी एन पी, पी में होल, सॉरी N P N है तो एन में इलेक्ट्रॉन, होल, इलेक्ट्रॉन। ठीक है, उत्सर्जक, आधार, संग्राहक। तो जो उत्सर्जक होता है इसको आधार और संग्राहक, उत्सर्जक को आधार और संग्राहक के सापेक्ष ऋणात्मक विभव पर रखा जाता है। ऋणात्मक विभव कारण स्टूडेंट यहाँ के जो इलेक्ट्रॉन है वो प्रतिकर्षित होते हैं, यानी उत्सर्जक क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षित होते हैं और आधार से जाकर के संयोग करते हैं। केवल दो से पाँच परसेंट, केवल दो से पाँच परसेंट ही इलेक्ट्रॉन जो है आधार पर जाकर के होल से संयोग कर पाते हैं और अल्पधारा आई भी प्रवाहित होता है। जो शेष इलेक्ट्रॉन होता है संग्राहक द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है। जैसे इसके अंत सिरे पर पहुंचता है तो बैटरी भी सी से, वी सी ई के धनात्मक सिरे से होल उत्पन्न होता है और यहाँ पर आकर के इसको समाप्त कर देता है। तभी यहाँ पर ये आपका उत्सर्जक है इसके बाईं क्षेत्र पर, है ना, सहसंयोजी बंध टूटता है और यहाँ से होल उत्पन्न होता है जो कि जाकर के VBE के ऋण सिरे पर जाकर समाप्त हो जाता है। और यही प्रक्रम लगातार चलता रहता है और इसलिए परिणामी धारा IE के रूप में IB धन IC के रूप में प्राप्त हो जाता है। ये हो गया कंप्लीट। तो ट्रांजिस्टर क्या है स्टूडेंट? N P N E दो प्रकार के अर्धचालकों से बनाई हुई एक युक्ति है जिसके सहायता से हम किसी भी परिपथ में जो धारा का उचित रूप से प्रयोग कर सकते हैं, प्रवर्धन कर सकते हैं, है ना, उसके लॉस को बचा सकते हैं। जो आपका पीएनपी ट्रांजिस्टर है वो ट्रायोड बल्ब की भांति होता है, क्योंकि ट्रायोड मतलब तीन इलेक्ट्रोड। इसी प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं वन टू थ्री, यहाँ पे थ्री है तो वन से गया टू में पहुंचा और जो बच गया वो थ्री में चला जाता है। और इस प्रकार से इसमें जो भी आपका नष्ट होने से बच जाता है स्टूडेंट। तो इस प्रकार हो गया आपका कंप्लीट N P N transistor. अब पीएनपी ट्रांजिस्टर की जो कार्यविधि है वो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर दिया, तो प्लीज़ आप उसे देख लेना, क्योंकि स्टूडेंट आप लोग विधिवत पढ़ना चाहते हैं तो आपको है ना सारे वीडियो देखना जरूरी है। इसके पहले भी पी प्रकार के अर्धचालक, एन प्रकार के अर्धचालक, N P N संधि डायोड है ना, एन पी, पी एन संधि डायोड पढ़ाया हूँ, और उसका अग्र अभिनत, पश्च अभिनत, उसकी अर्ध तरंग दीर्घिकाई रूप, पूर्ण तरंग दीर्घिकाई रूप, सारा चीज़ वहाँ पे कंप्लीट कराया। तो प्लीज़ उसे आप लोग देखें, अच्छे से पढ़ें, मेहनत करें। तो चलिए, आशा और उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।